आप सभी का बहुत स्वागत है दोस्तों थैंक यू थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बैल का एकन प्रेस करना ना भूलें थैंक यू फ्रेंट्स सो फ्रेंट्स आज कैसा लगा मजा आया बहुत जबर्जा सभी को मुझे लगता काफी एक्साइटमेंट था मार्केट के अंदर और यू नो जैसा कि मैं सी एंबी सी आवाज पर और जी बिजनिस पर सुन रहा था काफी डरे हुए थे था भी आहं के जब फंडमेंटल्स हमेश्व अच्छे होते हैं तो लोगों दर नहीं होता लोग जब संट्रिमेंट्स नगेटिव हो जाते हैं न तो फंडमेंटल्स भी कोच नहीं कर सकते और उसका एक बहुत ही उत्तम उदारान आज हमें सभी को देखने को भी आम मार्केट के अ और मार्केट ओ माई गॉड आज तो मतलब मैं कह नहीं पा रहा हूं कि अगर जो ट्रेडर्स रहे होंगे उनको कितनी बेस्ट अपॉर्चुर्टीज मिली होंगी कितना बहतरीन पैसा कमाया होगा पर चुकि मैं जनरली इंट्रेडे नहीं करता हूं तो मैं केवल मार्केट को बॉच कर रहा था है ऐसा नहीं कि मैंने बिल्कुल नहीं किया कुछ पैसा मैंने कमाया दस बारा हजार रुपए बट यह था कि मैं भी टाइम में लॉट में आ गया था आज और वहां पर एक पैनिक सिच्वेशन थी बट जयते जयते दिन गुजरा होड किया पोजिशन को जब मुझे बहुत ही जबर्जस एक अच्छे पॉच्टिटी दिखाए देती है अधरवाई जनली पोजिशन कॉल रखता हूं मैं अपने बाद पोजिशन रखता हूं कैश में बाई करता हूं जिनी स्टॉक्स में भी करता हूं और आप देखेंगे कि इस तरह से डियेच मिलगा और जितनी भी अधर फाउसिंग फिनेंस कंपनी हैं जिसमें कि आप चले जाएए इंडिया बुल्स हाउजिंग जो कि लगबग तीस परसेंट टूटा एंड यू लाइसी फिनेंस फिनेंस सर्विसे जितनी भी बात करेंगे हम तो जबर जस पैनिक रहा निफ्टी में भी बहुत ही शांदार बॉटम लाइंट टच किया दस हजार आठ सो पचास के पास करी लेकिन हम लोग ना अल्रेडी आप तभी को प्रीवेस वीडियो में बोल रखा है कि निफ्टी का जो स्ट्रॉंगेस सपोर्ट है वह सपोर्ट है 11,050 का इसपास और अगर वह तू एक ऐसा इंपोर्टेंट सपोर्ट लेविल है जो कि अगर टूटा तो सेंटिमेंट्स नेगेटिव हो जाएंगा निफ्टी फिर 10,700-10,750 के आसपास जा सकता है बन ऐसे नहीं हुआ आज अड़ा अड़ा एंड अड़ा क्लोजिंग मार्केट में जब बंद हुआ मार्केट तो तब तक निफ्टी अच्छे खासी रिकवरी ले चुका था एंड लेट सी हम लोग निफ्टी की बात करते हैं आप यह देखेंगा डिये चेफल में आज केंडिल आप देखेंगा आँ देखें को डर जाए 619 रुपए 619 और गिर के कहां पाया 270 रुपी के पास यानि कि बॉटम लाइन टाच किया लगबख 276 नसी पे एक ही दिन में कितना जबर्जस गिरावट आया स्टॉक के अंतर 60 पर्सेंट नियर बाई स्टॉक तूट गया लेकिन यह एक दिन में नहीं हुआ जैसे कि आप लोग को चार्ट यह दिखाए दे रहा हो का काफी दिनों से कश सब्सक्राइब जितने भी फिनांस सेक्टर की कंपणिये सबी इस समय बुरी दरते पिट रही है कारण कारण है रुपीज का डेप्रिशेशन यानि की रुपया 72 रुपय तेतर रुपय के आसपास पहुंच चुका है और यही कारण है कि जो फैनांस सेक्टर की कंपनी दे सबी में एक जबरजस्त दवाब देखने को मिला जो कि असर एक छोटी सी नियूस कहते नहीं कि जब लोहा गरम होता है तो एक छोटी सी चोट से ही वह तूट जाता है कुछ ऐसा ही इस तरह थे हुआ एक तो प्रेशर अल्डेडी पहले थे ही था फिनेंस सेक्टर के कंपनी इसके उपर गिरावट दवाब कि करन्सी टूट रही है इंडिया की क्या सिचुवेशन जाएगी कहां तक करन्सी टूट एगी उदर क्रूड के प्राइस बाइब रहा है बहुत है हायर हो रहा है तो एकॉनमी में कहीं न कहीं डिस बैलन्स क्रियेट हो रहा था काफी थिंक करीवन दिस वन एंड तकरीवन दिस वन अब देखेंगे कि मई से लेके 16 अपरेल से लेके और कल तक की बात अगर मैं करता हूं 19 सेप्टमबर तक भी एच अफल एक रेंज में ट्रेट कर रहा था यानिकी 580 के आसपास तक नीचे रहता था था टॉटम सपोर्ट उसके जा था 650, 630, 640 इस रेंज में तो ना तो बॉटम लैंड को ब्रेक नहीं कर पा रहा था लेकिन वह अच्छे मार्केट में जैसा कि हमने देखा मार्केट में 11700 का लेविल तक चला गया था बट डिएच एफल ने 11,080 के ऊपर की क्लोजिन नहीं दी उसके बाद आप यहां यहां पर देखे जब 4 सितंबर को एक रेड केंडल बनी टॉप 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 करने के बाद तो रेड केंडल के बाद लगातार तीन केंडल हमें अंसर्टेन में बिली यानिकि अंडिसी मोड में बैटे थे बहुत ही स्मॉल दोजी कांड ऑफ केंडल से क्रेट हुई जहां नहीं सेलर्स बुलूश है और आप वालियम बिलकुल ना के बराबर आपश सिरीज में नहीं नकिराबर है यानि कि पता नहींये पाता कि क्या करना है उपर जाएगा नीचे लाइगा सके वासी वाद तीन की कैंडल के बाद सड़नली ए को ऐर अब बरिए केंडल बन लिएश गया उसके बाद 11 सितंबर को और बेरिश केंडिल तैयार हुई और 11 सितंबर के बाद 12 13 14 स्वरी 12 13 यहां पर आई 12 14 17 18 19 नेट इन पांच दिनों की केंडल को आप आफ जर्व कर लिजे इन तीन दिनों की कैंडल को आप आफ जर्व कर लीजे क्या हुआ वसका उड़क पर देखिए इन सभी तरह की जो दोजी काइंड ओफ केंडल को अब्सवर्फ कीजिए जनरली इस्टॉंग मार्केट में अगर स्टॉक ऊपर की तरफ नहीं जा रहा है और वो भी अपने पीक पर हाई पर तो आप समझ सकते हैं की कंडिशन बियर्श हो सकती हैं अगर में स्टॉक अपने रेंज को ऊपर की तरह ब्रेक नहीं कर पा रहा है एक अच्छे वॉल्यूम होते हुए भी एक अच्छी तेजी होते हुए भी और वह कहीं नहीं स्टक हो रहा है एक सटेन लेबिल पर तो याद रखिएगा जब मार्केट में गिरावट आएगी तो वह स स्ट्रॉंग हो जाते हैं और बायर्स वीक हो जाते हैं जैसे एक एग्जामपल रहता है कि जब कहते नहीं कि जब शेर शिकार करता है हिरन का तो हिरन बहुत तेज भागता है पहले और शेर जो चीता होता वो कहीं पीछे रह जाता है लेकिन एक सर्टेन टाइम के बाद जब तेजी होती है उपर कितना ब्रेक नहीं हुई और वायर वीक होते चलेगे जब कमजोर हो गए तो एक चोट पड़ी एक निउस आई और सेलर साभी हो गए और आप देखेंगे कि इतना बड़ा जबर जबर ज़स फॉल टीएच फल के अंदर हमें देखना को बला इसकी रिकावरी आप यह मां सोचेगा कि अगले दिन रिकावरी हो जाएगी क्योंकि एक जब निउस निकल के आती है और उस निउस के चलते हैं जब प्राइज साथ परसेंट टूट जाता है तो जब भरोसा होता है वो कहीं न कहीं निवेशुकों का टूट जाता है और एक बर से वह वेट करते हैं स्टैबलाइज होने का डी एच फेल में जो आपका यूच ऑफेला ईंडियोन ईडियाबो साउजिंग के जो बनने में आभी समय लगे गा प्लोगों कि आप अभी थोड़ा ता वैट कीजएगा पहनी नाजर बनाकर रखेगा अगर इस टौक में आप लेविल हो क्या रहेगा लगबख 270 का तू सेविंटी फाइव क्या असपास का और आज आप वालियूम देखेंगे यह गिरा है चोटे मोटे वालियूम के जाए नहीं की रहा है बहुत है वालियूम के साथ गिरावट आही है बिकवाली आही जा UV ओर आहे इंपस की सबस्नान कराब्ण एक साल के लिए हूड कीजिए, ये स्टॉक वापस आपको अच्छे नमबर देगा, क्योंकि हाउसिंग फिनेंस सेक्टर में डियेचाफल एक नामी ब्रैंड है, जिस तरह से जो CEO डियेचाफल के हैं, उन्होंने ये बताए कि लगबग 10 लाग करोन की लिक्रिडी अल्रेडी क कंपनी के पास है, तो किसी भी तरह की डिफाल्ट की गुंजाइश नहीं है, जो कि रूमर वनी थी कि डियेचाफल ने डिफाल्ट हुआ है, और इसी डिफाल्ट की न्यूस को चलते चलते डियेचाफल का प्राइस गिरा, तो चलिए हम आपको बताते हैं वो न्यूस क्या अभी देते हैं, कि क्यों गिरा, 44% कह रहे हैं यह फाइनली बाद में, ठीक है, लास्ट में अट अब द आप द आप द लो, 42% So, the DHFL share slumps 42% on the default rumor, drag housing finance stock as well, यानि की, default का rumor जनरेट हुआ था, DHFL का, और इस rumor के चलते, पूरा का, पूरा housing finance sector तूट गया, और जमीन में धराम से गिर गया गया, चाहिए, वो कितना ही powerful stock क्यों ना हो, ठीक है, लेकिन, ऐसा कुछ नहीं था, कोई default नहीं किया, DHFL ने, और DHFL का CMD जो कपिल वाधवा ने, उन्होंने साफ साफ बताया कि किसी तरह का default की कोई गुझाइश नहीं है, क्योंकि एक अच्छी खासी liquidity company के, you know, reserve में है, इंडियबों housing finance limited slums 23%, गुरुव finance 15%, LIC housing finance 15%, आप थमात थे, LIC जैती company, ठीक है, वो 15% टूट गई थी, and L&T housing finance limited 12%, DHFL default scare, DHFL का default थे, उसने सब को डरा के रख दिया, ओ, shares of the housing finance companies came under the sharp selling pressure on the Friday after the divan housing finance limited DHFL slummed nearly 60% in the afternoon trade, यानि की 60% ये stock two-tar, dragging down other home finance companies as well, चुकि अदर home finance company थी, वो भी DHFL में गिराबट के चलते ही, उनमें भी दवाब आया, और उनमें भी एक बड़ी selling start हो गई, इंडियबों housing finance 23% grew housing 15%, LIC housing 15%, L&T housing finance 12%, DHFL shares closed at the rupees 351.55 per share on the BSE, down 42.43% और रुपी 259.05 from the previous session, यानि की जो कल की closing थी उससे, ठीक है, sorry, पर्सो की जो closing थी, Wednesday की, क्योंकि कल यान थेज़ जो को तो market ही close था, दा बैंचमार्स NSX fell 0.75% और 279.62 point to the end of the day, 36,841.60, the real estate market has been under pressure, as the firms have not been able to raise funds due to the various policy steps, RERA, GST and the demonetization, taken by the government to curb black money. According to the analyst, weak shares together will rise the cost of the pressure, यानि की real estate sector में भी आपको सभी को दबाब मिलेगा, तो आप थोड़ा था, जब real estate sector में दबाब रहेगा, तो फिर जो finance sector, housing finance sector, उसमें भी दबाब आएगा, क्योंकि कम तक finance कम हो जाएंगे, loans कम हो जाएंगे, ठीक है, has been compounded with a negative news flow arising from the implementation of the real estate regulation of the development act 2016 RERA and the insolvency and the bankruptcy code, a likely further decline in the residential real estate price alongside rising cost will add to pressure on the valuation on the housing finance sector में भी pressure उसका रहेगा, जो की real estate में, यानि की जब भी real estate पर pressure आएगा, तो अबिसी बात है, housing finance की जो loans होंगे, वो कम हो जाएंगे, घट जाएंगे, लोन घटेंगे तो प्रेशर बढ़ेगा, housing finance sector के उपार, media reports said, DHFL had defaulted interest payment on its debt, यहाँ पर कहता है, media reports ने कहा था, DHFL had defaulted interest payment on its debt, मतलब जो भी उसका कर्ज था, उसमें जो उनको interest payment करना था, वो उसमें उसको default हो गया, वो नहीं कर पाई, तो यह इस तरही एक rumor आई थी, जिसकी बज़े से गिरा, however, this was denied by the DHFL chairman and the managing director कपिल वादवन, तो जब यह media में यह report flash होई, उसके बाद धराम हो गया, फिर उसके बाद दुपैर में, आफटरनून में, DHFL के chairman और जो managing director थे कपिल वादवन, वो आया, उन्होंने बताया कि proper liquidity है, company के पास, लगबग, एक अच्छी खासी 10,000 करून रुपै की liquidity, still company के पास है, तो किसी तरह की default की कोई गुजाईश नहीं बनती, it happening to all the HFCs, यानि housing finance companies and not just us, I fail to understand why Vardavan told Mint, this is the unprecedented, we have not been delayed or defaulted any payment, we have sufficient cash reserves, it seems to be outcome of the sentiment, we are communicating with the stakeholders, including the investors, तो यह बतारा है कि इस तरह का किथी default कोई default नहीं हुआ है, और यह जो भी news है वो, just a rumor है, और इसके बारे में मैं आपको बता भी देता हूं कि वो basically क्या rumor था, let's wait and watch, just a moment, मैं आपको दिखाता हूं, थोड़ा था वेट कीजिए, थोड़ा था टाइम दीजिएगा, मैं आपको, निउस मेरे पास आई टी, मैं आपको दिखाता हूं, वो news मैं आपको जरूर definitely पढ़ाँगा, जो DHFL के बारे में आई है, मेरे मित्रगडों ने मुझे शेर की थी, वो news, let's wait, just give me a moment, please, and, yep, यह हम आपको, select message, copy text, और मैं आपको notepad पर दिखाता हूं, इस news को, सुधर आपको पढ़ने में भी आथानी है, और मुझे बताने में भी आथानी है, ठीक है, यह Mr. Nirov, जो मेरे telegram member है, और उनने मेरे को share किया था, and why NVFC's sailing off, क्यों आया, यह sailing off जुआया, there is a news that DHFL bond has sold for the high implied yield off to maturity of the 11%, यानि 11% की जो yield उस पर बेचा गया, DHFL का जो bond था, जो की experts का मानना है, लगबग blow 10 यानी सिंगल उनिट में होना चाहिए था, 10 से नीचे होना चाहिए था, बट एक high yield पर बेचा गया 11% पर, this has made stock investors of the DHFL worried about the DHFL liquidity and sold off the stock, और इसके चलते हैं, जब उन्हें देखा कि high yield पर बेचा गया बॉंड, तो investors जो उनको फियर आया, उनको लगा, शाहिद default आने के संभाव नाया, और उन्होंने अपनी जो holding जीज को बेचना शुरू कर दिया, ठीक है, other HFCs have sold off the, in the sympathy with the DHFL, other non HFCs and BFCs have joined in the sale of, जब DHFL गिरना शुरू हुआ, तो obviously बात है, कि जब market में किसी एक particular sector का एक stock गिरता है, किसी एक rumor के चलते, तो other जो companies होती हैं, उनके जो निवेशक होते हैं, वो भी for the safety point of view, अपने पैसे को withdraw करना शुरू कर देते हैं, और सेल शुरू कर देते हैं, वह हुआ, other companies में भी सेलिग शुरू हो गई, DHFL management has confirmed, on the air that they have not defaulted, and there is no liquidity crisis at the DHFL, वोनों नहीं किलियर कर दिया, कि किसी भी तरह का कोई भी liquidity crisis नहीं है, company के साथ, it is possible that the entity which sold DHFL paper, did so because it was not satisfied with this exposure, and wanted to sell anything of slightly questionable, credit worthiness, this is an example of the risk, after the unfolding of the IL and FS saga, even though entities being sold off, have no direct exposure to the IL and FS, DHFL and IVHF have both confirmed on the air, they do not have any exposure to IL and FS, यानि कि ILFS जो company है, वहाँ पर उसमें default हुआ है, और उसमें default के चलते, जो bond deal भी किया, तुमें लगा कि, काई ना कहीं जो DHFL है, और जो इंडियापोल्स होदिंगे, दोनों का काई ना कहीं exposure IL and FS में, बट, दोनों कहीं CEO ने आके ये confirm कर दिया, कि उनकी किसी भी तरह का exposure IL and FS में नहीं है, और फिलाल मार्केट में शियर तो काफी गिर चुका, प्लंग हो चुका, 42% से 43% के आसपास downside closing का बंद हुआ है, बट गाइस देखिए, अभी मैं आपको खरीदे की सलाह नहीं दूँगा, reason behind कि एक sentiment और negative generate होई गया, next week अभी market के expiry भी है, और मुझे लगता है कि still कुछ pressure अभी रहेगा, एक बार जो label को consolidated होने का weight कीजेगा, आप लोग जल्दी बाची में मत खरीदेगा, proper company की analysis कीजेगा, chart pattern आप देख लीजएगा, इस वक्त fundamental तो एक side में चलेगा company के, क्योंकि fundamental डजन्ट मैटर इस समय, ठीक है, इस वक्त जो main चीज़ है, वो है sentiments, क्योंकि हमेशे अगर आप fundamentals पे game खेलते रहेंगे न, तो भी आपको problem हो सकती है, तो आपको fundamentals के साथ सेंटिमेंट, और सेंटिमेंट के लिए क्या जरूरी होता है, जरूरी होता है technical analysis, और technical analysis में आप देख पा रहे होंगे, कि चार्ट और डेडी काफी दुनों से एक signal दे रहा था, पकड़ना नहीं, पकड़ना एक अलग बात है, बट चार्ट ने indications दिये थे, कि वो एक अच्छे market में भी एक तेजी के market में भी ऊपर की range को break नहीं कर रहा है, एक weakness चो कर रहा है, एक you know, एक stuckness दिखा रहा है, और यहां पर छोटी छोटी जो दोजी kind of candles हैं, वो यह दिखा रही है, यह बता रही है कि कहीं न कहीं buyers और sellers काफी confused है कि क्या हो सकता है, और जब इस तरह की situation आती है तो एक positive news काफी उपर लेके जा सकती है, gap up में लेके जा सकती है, और एक negative news stock के price को जमीन के अंदर पचा सकती है, खेर इसलिए मैं कहता हूँ आप लोग होते हैं, आप लोग technical fundamental दोनों ही labels पर अच्छी जानकारी हासिल कीजिए, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, क्योंकि अगर आपने सीखना बंद कर दिया तो यह stock market आपको कहीं का नहीं छोड़ेगा, और आज जो लोग cable सुनके newsbase पे ही buying करते होंगे, इन्होंने देखा 10% DHL gear का खरीद लो, इन्होंने देखा 20% DHL gear का खरीद लो, और उन्होंने चार्ट पैटरन को नहीं समझा होगा, उन में से जनके कितने लोगों को आज हार्ट अटेक आया होगा, और यह मुझे कहते हुए भी कोई वो नहीं हो रहा है कि आज नहीं आया होगा, हाँ मैं ईश्वर ते यह द्वा करता हूँ, अगर कुछ लोगों को इस तरह की तकलीफ हुई हो, इस तरह के पैनिक बाजार में तो ईश्वर उनकी मदद करें, उनकी रक्षा करें, उनकी परिवार की रक्षा करें, खेर, यह तो मार्केट में हमेशा चलता रहता है, और हमारे बहुत सारे टेलिग्राम यूजर्स भी हैं, जिनको बहुत सारे बड़ बड़े लॉस्स लिए है, मार्जिन में ट्रेट कर रहे हैं, कोई किती के पास कम पहता है, ज्यादा शेर्स करीद लिए, लिमिट में पोदीशन है, हमेशा कहते हैं कि आप मार्केट का वो होड करके रखें, आज नहीं, छे मयने बाद, सालवर बाद, आपका पैसा रिकवर हो जागा, आपका पैसा नहीं डूबने वाला, ठीक है, समय लग सकता है, यह मैं मानता हूँ, लेकिन आपका पैसा नहीं डूबेगा, यह निश्चित तोप है, तो दोस्तों किसी भी है कि intraday day trading limit margin borrowing किसी भी तरह थे इन माध्यम होते आप trading मत कीजिए बरना आप बड़ी-बारी मुश्किलों में घिर सकते हैं यह एक आप सभी को सीख है market में कि market जब गिरता है एक news के चलते तो संभलने का मौका किसी को भी नहीं मिलता चाहिए वो छोटा निवेशक हो चाहिए वो बड़े investors हो खैर आज के लिए ही इतना ही ग्यान अगले वीडियो में हम लोग जल्दी मुलाकात करेंगे बात करेंगे यस और आप पहले चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना बुले और साथ ही अगर आप बैल करेंगे तो जल्दी मुलाकात करते हैं तो मुझे अगय दीजिए चलता हूं मैं एंड होफुली मंडे को मार्केट किस तरह के चलता है पेशेंस रखियेगा पैनिक मत होईएगा और नहीं बहुत ज्यादा उताबले हो जाईएगा कि बहुत सारे श्यर्स लुवर लेबिल पर आप उसमें खड़िना चुल कर दें क्योंकि अभी तो एक छोटा सा कहते हैं यह जहाँ झाए प्र वाच चलता है यह प्रोच घी नहीं है अच्छै कि अ एक।